हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।
दोस्तों, सिविल सर्विसेज की तैयारी है जो वो एक बहुत ही बेसिक लेवल की तैयारी है, लेकिन यहाँ पर जो होने वाला कंपटीशन है वो इसको कठिन बना देता है। आप सब जानते हैं कि सिविल सर्विसेज में हम लोग सिक्स्थ क्लास से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक ही जीएस को पढ़ते हैं, और इस जीएस को पढ़ने के दौरान बहुत सारे आपको डाउट्स हैं जो वो आज भी आते हैं। अब कहा जाए तो ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपने सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक ऑलरेडी पढ़ रखी हैं, लेकिन फिर भी डाउट्स आ रहे हैं। तो यानी कि उस समय कुछ ऐसी कमी रह गई थी जो डाउट्स आपने उस समय ख़त्म नहीं किए, वो डाउट्स आज भी आपके साथ साथ चल रहे हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, आपका कॉन्फिडेंस लेवल है जो वो लो होता है। और अगर हम UPSC की बात करते हैं तो UPSC जो है वो एक ऐसा एग्ज़ाम है जिसको पास करने के लिए नॉलेज की जो ज़रूरत है और कॉन्फिडेंस की जो ज़रूरत है वो या तो बराबर है, या हम ये कह सकते हैं कि 60% आपको कॉन्फिडेंस चाहिए और 50% आपको नॉलेज चाहिए, है ना। अगर आपका कॉन्फिडेंस का लेवल हाई है तो उस केस में इस एग्ज़ाम को आसानी से पास किया जा सकता है। ये कॉन्फिडेंस का लेवल तभी हाई होता है जब आपकी जो भी समस्याएं हैं, जो भी आपके डाउट्स हैं जो बचपन से अभी तक थे और अब वो ख़त्म हो चुके हैं, ठीक है। जो आपके डाउट्स हैं वो अगर अभी भी आपके साथ चल रहे हैं तो यानी कि आपका कॉन्फिडेंस कहीं ना कहीं हमेशा कैसा रहेगा, कमज़ोर रहेगा। अगर आपने डाउट्स ख़त्म कर लिए तो आपका कॉन्फिडेंस का स्तर है जो वो हमेशा हाई रहेगा। तो इस एग्ज़ाम में आपको कॉन्फिडेंस जो है वो बहुत हाई रखना होता है, जिसके लिए एक बेसिक क्राइटेरिया है कि आप अपने डाउट्स के साथ आगे नहीं बढ़ सकते, ठीक है। देखिए, अगर हम इस तैयारी की बात करते हैं तो बेसिकली ये तैयारी है जो वो तीन चरणों में होती है, है ना। आपको अगर मैं बताऊं तो देखो, एक होता है प्रीलिम्स, एक होता है मेंस और एक होता है इंटरव्यू, ठीक है। इन तीन चरणों में तैयारी की जाती है। तो प्री में आपको मेनली जो फोकस करना है वो होते हैं एमसीक्यूज पर, मेंस में आपको आंसर राइटिंग पर फोकस करना होता है, और इंटरव्यू में आपको आपका जो कम्युनिकेशन लेवल है, यानी कि जो आपकी पर्सनैलिटी है, कम्युनिकेशन या आप कह सकते हैं आपकी जो पर्सनैलिटी है, या इसको इंटरव्यू कहते भी नहीं है इवन, इसको क्या कहा जाता है, पर्सनैलिटी टेस्ट कहा जाता है, ठीक है। तो ये जो आपकी पर्सनैलिटीज है, ठीक है, उस पर यहाँ पर काम करना होता है, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें हैं, लेकिन क्या इसकी तैयारी हम अलग-अलग करते हैं? नहीं, इस एग्ज़ाम में इसकी तैयारी हम इंटीग्रेटेड वे में की जाती है, मतलब मिला करके की जाती है, अलग-अलग हम इसकी तैयारी नहीं करते। मतलब ऐसा कभी नहीं होता कि पहले प्री पढ़ लें, फिर मेंस पढ़ लें, फिर उसके बाद हम इंटरव्यू पढ़ेंगे, तो ऐसा नहीं होता। इसकी तैयारी है जो वो इंटीग्रेटेड वे में की जाती है, और क्योंकि इसकी तैयारी इंटीग्रेटेड वे में की जाती है तो उसी को हम क्या कहते हैं, आपको आपकी नींव को मजबूत करना ज़रूरी होता है, और नींव में आता है आपका फाउंडेशन, फाउंडेशन, ठीक है। ये जो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ये जो फाउंडेशन चरण लिखा है, ये वही फाउंडेशन है जिसमें आप प्री मेंस इंटरव्यू की सब मिक्स करके आप पढ़ाई करते हैं साथ में, ठीक है, सब मिक्स करके आप साथ में इसमें पढ़ाई करते हैं। और फिर उसके बाद क्या होता है कि आपका प्री आ जाता है, और प्री जब आने वाला होता है तो आप क्या करते हैं, पूरी तरीके से डेडिकेटली आपको एमसीक्यू सॉल्व करने होते हैं और रिवीजन करना होता है, ठीक है, रिवीजन करना होता है। और फिर जब मेंस आ जाता है तो मेंस में आपको क्या करना होता है, मेंस में आपको आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करनी होती है, ठीक है, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करनी होती है। अब इस सब कामों में ऐसा नहीं हो सकता कि आपको डाउट्स नहीं होंगे, है ना। तो आपको डाउट्स जो हैं आपके वो साथ-साथ ख़त्म होते चलें, इसके लिए, इसके लिए आपको क्या ज़रूरत होती है, अगर ये डाउट्स की अगर हम बात करें तो इसके लिए जो आपको ज़रूरत होती है वो है कोई एक ऐसा साथी आपको मिल जाए जो आपको बार-बार ये बात बताए कि किस तरीके से आप कहाँ पर प्रॉब्लम है, किस जगह पर आपकी, आ, जो, आ, प्रॉब्लम है उसको ख़त्म किया जा सकता है, ठीक है। तो हमारे यहाँ पर स्टडी आईक्यू की अगर मैं बात करूँ तो स्टडी आईक्यू में आप ये देख पा रहे होंगे एक मेंटोरशिप की फैसिलिटी है, मेंटोरशिप की फैसिलिटी है, और इस मेंटोरशिप की फैसिलिटी के थ्रू आप ये इस प्रॉब्लम से निजात पा सकते हैं। कैसे? देखो, एक तो पहली लेवल पर आपको डाउट कब आएगा, जब आप क्लास ले रहे होंगे, मतलब फाउंडेशन चरण में जब आप हमारे साथ जुड़ करके क्लास ले रहे होंगे तो क्लास के दौरान आपको डाउट आएगा, जब टीचर पढ़ा रहे हैं उस दौरान आएगा। तो वहां पर अगर क्लास में ही पूछने का मौका मिल जाए, मतलब लाइव क्लास होगी क्योंकि ये, तो लाइव क्लास में ही आपको डाउट पूछने का मौका मिलेगा, ठीक है। तो आपने एक तो अपने डाउट्स को यहाँ पर ही ख़त्म किया, ठीक है, एक तो ये ख़त्म हो गया। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि सारे डाउट्स आपके क्लास में ही ख़त्म हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि डाउट उस वक्त तो आया ही नहीं। क्लास के दौरान डाउट आया होता तब तो हमने टीचर से पूछ लिया होता, लेकिन डाउट तो हमें तब आया जब हम सेल्फ स्टडी कर रहे थे। उस वक्त क्या, तो उस वक्त है जो वो आपको ये मेंटोरशिप फैसिलिटी में आपको इससे फ़ायदा मिलेगा। मतलब आपको जब भी कोई डाउट होगा तो आपको एसएमएस के माध्यम से या व्हाट्सएप के माध्यम से, मेल के माध्यम से, फ़ोन के माध्यम से, कॉल के माध्यम से, ठीक है, आप सीधे फ़ोन उठा करके अपने मेंटर को फ़ोन लगा करके अगर पूछ सकें कि भाई मुझे ऐसे ऐसे प्रॉब्लम आ रही है इस सब्जेक्ट में, तो आपका वो डाउट उसी वक्त ख़त्म हो जाएगा और फिर आप क्या है कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल है जो यहाँ से बढ़ जाएगा। तो अभी जो मैं कॉन्फिडेंस की बात कर रहा था वो इसी कॉन्फिडेंस की बात कर रहा था, क्योंकि हमारे यहाँ पर जो मेंटोरशिप की फैसिलिटी है उस मेंटोरशिप की फैसिलिटी में आपको क्या मिलेगा, एक आपको क्या है personally one to one mentorship दी जाएगी। वन टू वन मेंटोरशिप के तहत आप कभी भी फ़ोन के माध्यम से आप अपने डाउट को सॉल्व कर सकते हैं। प्लस सिर्फ यहाँ पर एकेडमिक बात नहीं होगी, ऐसी इतनी बड़ी प्रिपरेशन में ऐसा नहीं हो सकता कि सिर्फ आपको एकेडमिक प्रॉब्लम ही आएंगी। इतनी बड़ी प्रिपरेशन में कई बार स्ट्रेटजी की प्रॉब्लम आएगी, कई बार बुक्स नहीं समझ में आएगी कौन सी लेनी है, क्या पढ़ना है, तो वो सारी प्रॉब्लम या साइकोलॉजिकल स्तर पर भी कई बार आप लो फील कर रहे होंगे, तो भी आप किसी भी प्रॉब्लम को अगर फेस कर रहे हैं तो आपको अपने मेंटर को रीच आउट करना है और फिर उनसे अपनी प्रॉब्लम को जो है वो डिस्कस करके उसको ख़त्म करना है। ठीक है, तो एकेडमिक प्रॉब्लम हो या नॉन एकेडमिक हो, दोनों तरह की प्रॉब्लम्स को आपको यहाँ पर ख़त्म करते हुए ही आगे बढ़ना है। क्योंकि अगर डाउट्स के साथ, मतलब आपने सुना होगा कंफ्यूज्ड स्टेप्स के रिजल्ट्स हमेशा कंफ्यूज्ड होते हैं। ठीक है, तो कंफ्यूज रिजल्ट, अगर आपके स्टेप्स ही कंफ्यूज्ड हैं तो रिजल्ट्स भी वहां पर कैसे होंगे, आपको जो आएंगे आने वाले रिजल्ट्स होंगे उनमें भी कुछ ज़्यादा कॉन्फिडेंस नहीं दिखेगा। तो इसलिए आपको सारे डाउट्स हैं जो वो ख़त्म करते हुए ही चलना है। ठीक है, तो मेंटोरशिप है जो वो एक ऐसी फैसिलिटी है जिसमें आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ये हमारे यहाँ पर आपको हर तरह से हेल्प करने वाली है कि किसी तरह का आपका डाउट है जो वो नहीं रह जाएगा। इवन मेंटोरशिप में भी अपने खुद के भी प्रोग्राम है, जैसे कि परिचय, दिशा, अभिव्यक्ति, आरंभ और मंथन। ये कुछ प्रोग्राम्स हैं जिनके तहत क्या होता है, जिनके तहत आपको हर एक चीज़, जैसे कि आपका सिलेबस है जो उससे आपको रूबरू कराना, ठीक है, आपको आपके सिलेबस से रूबरू कराना, आपको एमसीक्यूज़ हैं जो वो समय समय पर सॉल्व कराना, आपको आंसर राइटिंग की फैसिलिटीज़ हैं जो वो आंसर राइटिंग लिखना सिखाना, ठीक है, और साथ साथ कम्युनिकेशन पर भी काम, मतलब इंटरव्यू के लिए भी आपको शुरुआत से ही काम करना होगा। ऐसा नहीं होगा कि आप बाद में काम करेंगे, इंटरव्यू के लिए भी शुरुआत से ही काम करना होगा। और क्योंकि ये सारी चीज़ें सब आपस में जुड़ी हुई हैं तो यहाँ पर मेंटोरशिप का रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि जो आपका फ्रेंड है उससे जितनी आसानी से आप डाउट्स सॉल्व कर सकते हैं वो किसी से नहीं। तो ये जो Mentors हैं वो आपके फ्रेंड जैसे ही होंगे और आपके सारे डाउट्स हैं जो ये सॉल्व करते रहेंगे। ठीक है, तो आपको मैं आज ये बताना चाहता हूं कि आप StudyIQ का ये जो अभी रिसेंटली लॉन्च्ड बैच है जो आपका ऑलरेडी शुरू हो चुका है, कब से शुरू हुआ है भाई ये बैच है जो ये 26 तारीख से ऑलरेडी शुरू हो चुका है और 30 तारीख तक इसमें अभी आप एडमिशन ले सकते हैं। मौका ये सुनहरा इसलिए भी है क्योंकि हमारी ग्रेट लर्निंग डे सेल है जो वो आ चुकी है। लेकिन ध्यान रखने की ज़रूरत है यहाँ पर कि ये जो सेल है ये 30 जून 2024 तक ही वैलिड है, 30 जून 2024 तक ही वैलिड है, मतलब आज जो है ये इसका आखिरी डे है। ठीक है, तो आज अगर रात को 12 बजे तक आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं तो इसमें आप फटाफट एडमिशन ले लीजिए, क्योंकि ये शाम को 6 बजे वाली क्लास है। ध्यान रखिएगा, आपको तीनों भाषाओं में मौजूद है, हिंदी में, इंग्लिश में और इंग्लिश में, जिसमें चाहे तो आप। सबसे इंपॉर्टेंट जो ध्यान रखना है वो ये है कि ओम लाइव कोड का इस्तेमाल करना है, और ओम लाइव कोड का इस्तेमाल करने पर पच्चीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में ये एडमिशन आपको मिल जाएगा। तो फटाफट देर नहीं करनी है, आपको इसमें एडमिशन लेना है और सारी फैसिलिटीज़ जो स्टडी आई क्यू की लाइव क्लासेस में मौजूद हैं वो सारी P2I batch की फैसिलिटीज़ इसमें शामिल हैं। ठीक है, तो इसमें अगर मैं फैसिलिटीज़ की काउंटिंग आपको बताऊं तो आप सोचिए कि इसमें आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी, इसमें आपको मेंटोरशिप की फैसिलिटी मिलेगी, आंसर राइटिंग की फैसिलिटी मिलेगी, इसके अलावा इसमें आपको आ, अलग से एक आवासीय कार्यक्रम, अगर आप प्री पास करते हो तो आवासीय कार्यक्रम भी मिलेगा, उसके अलावा एसआईपी प्रोग्राम भी दिया जाएगा, उसके अलावा आपको यहाँ पर एम आर ये जब आप प्री पास करेंगे तो एमआरपी के तहत यहाँ पर बुला करके आपको सारी तैयारी कराई जाएगी। तो ये सारी चीज़ें, तमाम चीज़ें हैं जो वो इसमें शामिल हैं। ठीक है, तो इसमें आप अगर एडमिशन लेना चाहते हैं तो ओम लाइव कोड का इस्तेमाल कीजिए और फटाफट इसमें एडमिशन लीजिए और ग्रेट लर्निंग डे सेल का इस्तेमाल कीजिए। ठीक है, जल्दी मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।